वागत है डेली अपडेट यूपी प्येस्सी न्यूज अपडेट यूपी टीजीटी प्येस्टी 2016, 2021 अपडेट वेटिंग लिस्ट और नियुकती जी हां इन सभी बातों कर बात करने से पहले अगर वीडियो पे नए है चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वेल आइकन आल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेर जरूर कर दें आए सुचना की तरफ चलते हैं तो आज की डेली अपडेट यह है कि यूपी पीएसी न्यूज अपडेट है दूसरी यूपी टीजटी पीजटी की 2016 और 2021 की जो वेटिंग लिस्ट से समद्धी जो धरना हुआ है उस पे हम लोग देता है सबसे पहली न्यूज पे चलते हैं यूपी पीएसी के परिच्छा न यह ने कारिभार समाल लिया है प्रियाग राज उत्तर प्रदेश लोकसेवाई में नुज परिच्छन यह तर अजय कुमार त्रिपाठी अजय कुमार तिवारी ने समाल रहे थे अब तक आयोग के परिच्छा ने तक रहे अरविंद कुमार मिस्र को मुझफर नगर में एस्टीम बित्यम राजस के परद पर भेजा गया है तो अब परिच्छन यह तरह महोदा आ गया है कारिकरम अब जो यूपी पीएसी के परिच्छा है और जो कारिकरम लटके हुए हैं उनमें कुछ तेजी दिखाई पड़ेगी चलिए आए दूसरी अपडेट की तरफ चलते हैं कल वेटिंग लिस्ट वाले भीहरतियों ने नियुक्ति के लिए धरना दिया चैन बोर्ड में टीजीटी पीजीटी 2016 और 2021 के तहर रिक्त पदों पर मांगी निय अशा कि साहताप्रमाधूइंक की दियालव में लिए सुमवार को अच्छा सेवा चैन बोर्ड में धरना प्रदर्शन किया अब्हेरतियों रख्पदों पर और वसेश पैनल में चैनित अबहरतियों को नियुक्त परतान करने की मांग्य उनका कहना है कि बड़ी संख्या में अभ्यर्तियों ने चैन के बाद जौइन नहीं किया बहुत वहीं बहुत से अभ्यर्तिय ऐसे हैं जिनका चैन TGT और PGT दोनों के लिए हो गया था अभ्यर्तियों के बड़ी संख्या में पुरानी भर्तियों के पत्र रिक्त पड़े हुए हैं और इन पदों पर वेटिंग लिस्ट वालों को न्यूक्ति मिलनी चाहिए अभ्यर्तियों कहना है कि इस बारे में अब उपमक मंत्री ब्रजेश पाठक और सिच्छा मंत्री गुल 2016 और 2021 की परिच्छाओं में जुन्हें परिच्छा दी थी और वो बेटिंग लिस्ट में जो थे और वो लोग बेटिंग लिस्ट का इंचजार आज भी कर रहे हैं और चैनवोड ने इस पर कोई अभी तक ध्यान नहीं दिया है और नहीं कोई इस पर कोई वक्ता भी जारी क किया है तो इसलिए कल चाहत नाराज होकर कल चैनवोड का घिराव किया और वहां प्रदर्शन भी किया और लिस्ट जल्दी से जल्दी जाई करने के लिए मांग की उन्होंने तो यह अभी तक कि टिज़ी टीजीटी पीजीटी और उस देली की अपडेट चैनल पर नए हो झाल झाल